आयोजन करने जा रहे हैं भागवत कथा का, जिसके अंदर हमारे परम श्रद्धेय पूजनीय आचार्य रजनीश शास्त्री जी इस कथा को सब लोगों के बीच में करेंगे।
मैं पहले तो आपको बताना चाहूँ कि जो आशीर्वाद इंक्लेव सोसाइटी हर साल ही यहाँ पर एक भव्य भगवत पुराण कथा का आयोजन करती है। इस बार जो कि पिछली बार कोविड की वजह से नहीं कर पाए थे, इस बार ये पांचवा आयोजन किया जा रहा
प्रचार प्रसार प्रसाद के रूप में हमारे पंडित आचार्य पंडित रजनीश शास्त्री जी कर रहे हैं कॉलोनी में। हमारी पूर्ण कॉलोनी में जो है इस समय बहुत ही उत्साह का माहौल है और आसपास के जितने भी मोहल्ले वाले वो हम सबसे पूछते हैं कि आपने पिछले साल क्यों नहीं कराया, तो उस उसी को बात को ध्यान में रखते हुए इस बार जो है ये आयोजन आचार्य जी के माध्यम से प्रसाद रूप जो है भंडार अपने उसमें वचनों से बांटेंगे, उसको सब ग्रहण करेंगे यहाँ आकर के।
श्रीमद् भागवत महापुराण का आयोजन यहाँ पर होने जा रहा है रुड़की में, और रुड़की में होगा आशीर्वाद एनक्लेव में, जो कि आवास विकास में है। और आयोजक सब हमारे साथ हैं और जानेंगे किस तरीके से आयोजन होगा इसका। और जो कथावाचक होंगे इसमें आचार्य रजनीश शास्त्री जी होंगे। पहले ही उन्होंने घोषणा कर दी थी कि इस वर्ष होगा, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चलते पहले पिछले साल कैंसिल हो गया था, लेकिन इस वर्ष होगा। तो सबसे पहले राजन सर हमारे साथ मौजूद हैं, राजन ओझा जी हैं, संजीव सर हमारे साथ मौजूद हैं, विशाल सर हैं और सुनील सर हमारे साथ मौजूद है और विजेंद्र सर हमारे साथ मौजूद हैं। सारे ही फैमिलियर चेहरे हैं, परिचित चेहरे हैं रुड़की के, सब लोग जानते हैं। राजन सर, सबसे पहले बताएं किस तरीके से रहेगा इसका आयोजन।
धन्यवाद। हम सिर्फ इतना कहना चाहते हैं कि इस बार हम लोग यहाँ पर 22 दिसंबर से एक भव्य आयोजन करने जा रहे हैं भागवत कथा का, जिसके अंदर हमारे परम श्रद्धेय पूजनीय आचार्य रजनीश शास्त्री जी इस कथा को सब लोगों के बीच में करेंगे। और ये कहते हुए अत्यंत खुशी हो रही है कि प्रतिदिन 22 दिसंबर से लेके 28 दिसंबर तक कथा के पश्चात सभी लोग एक सूक्ष्म भंडारे के रूप में प्रसाद ग्रहण करेंगे और उसके पश्चात 29 दिसंबर को समापन के दिन एक पूर्णतः आहुति यज्ञ होगा। उस यज्ञ के बाद एक भव्य विशाल भंडारे का हमने यहाँ पर आयोजन करा है। हमारी समस्त जनता से, रुड़की की जनता से अपील रहेगी, हमारी आशीर्वाद एंक्लेव सोसाइटी के तत्वाधान में ये कार्यक्रम होने जा रहा है, जिसमें एक दिल्ली से एक प्रसिद्ध भजन टीम भी यहाँ पर उपस्थित रहेगी प्रतिदिन। और हमारी समस्त जनता से यही अपील रहेगी, कृपया आएँ और भागवत कथा का रसपान यहाँ पर ग्रहण करें।
संजीव सर, क्या कहेंगे, कितना अच्छा रहेगा सोसाइटी के लिए और लोगों के लिए ये?
है। धन्यवाद जी। मैं पहले तो आपको बताना चाहूँ कि जो आशीर्वाद इंक्लेव सोसाइटी हर साल ही यहाँ पर एक भव्य भगवत पुराण कथा का आयोजन करती है। इस बार जो कि पिछली बार कोविड की वजह से नहीं कर पाए थे, इस बार ये पांचवा आयोजन किया जा रहा है, जो कि 22 दिसंबर से स्टार्ट होगा। 22 दिसंबर को नहर किनारा लक्ष्मण मंदिर से एक कलश यात्रा का आयोजन किया जाएगा, जो कि यहाँ पर कथा स्थल पर आकर उसका समापन होगा। उसके पश्चात दो बजे से पाँच बजे तक यहाँ पर कथा का आयोजन किया जाएगा, जो हमारे परम श्रद्धेय रजनीश शास्त्री तथा दिल्ली की एक बहुत ही मशहूर टीम यहाँ पर आकर उसका आयोजन करेंगे। उसके पश्चात में 28 तारीख को इसका यहाँ पर समापन होगा। उनतीस तारीख को एक बहुत ही भव्य भंडारे का भी आयोजन किया जाएगा। इसके बाद मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि जी कि 25 दिसंबर को जो कि कृष्ण जन्मोत्सव मनाया जाएगा, वो भी बहुत धूमधाम से मनाया जाएगा तथा 27 दिसंबर को एक रुक्मणी विवाह का भी आयोजन किया है जो कि बैंड बाजे के साथ किया जाएगा। रुड़की की समस्त जनता से मेरी हाथ जोड़कर निवेदन है कि यहाँ पर अधिक से अधिक संख्या में आएँ और अपना धर्म लाभ उठाएँ।
तो मैं एक चीज़ और आप आपसे जानना चाहूँगा, आप अलग अलग क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं तो लोगों में क्या बदलने की ज़रूरत है, आप क्या सोचते हैं? क्योंकि अलग अलग क्षेत्रों में आप लोगों से मिलते हैं तो क्या बदलेगा इन सब चीज़ों से करने से? क्योंकि सालों साल चलते आई है। मैंने गुरुजी से पूछा, आप लोगों से भी पूछना चाहूँगा क्योंकि आप लोग आयोजक हैं, कुछ तो सोच के करते होंगे, तो क्या होगा?
जैसे कि आप जानते हैं कि आज की हमारी जो युवा टीम है वो सिर्फ मोबाइल में लगे हुए हैं, वो जो पिछले धर्म कर्म को भूलते जा रहे हैं। हम इनका धन्यवाद देना चाहेंगे जो हमारे पंडित रजनीश शास्त्री और भी हमारे बहुत से पूजनीय पंडित जी हैं जो कि ये धर्म कर्म की लोगों को शिक्षा दे रहे हैं। ये यदि आप समझते हैं दो बजे से पाँच बजे तक ये आठ दिन तक चलेगा, यदि हम पाँच सौ आदमियों को भी जीवन संवार सके, ये भी हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि होगी।
चलिए सर क्या कहेंगे?
जिस प्रकार ये धारा प्रवाह होगी हमारी श्रीमद् भागवत कथा की गुरु जी के मुखरविंद से, हमारे लिए तो ये बहुत बड़ी अच्छी एक पॉजिटिविटी आती है। जब जब ये शुरुआत करते हैं, जिस जिस हमारे कथा का आरंभ होता है, एक अलग सा ही उत्साह हो जाता है हम सब लोगों के बीच में। तो हम चाहते हैं जैसे उत्साह हम सब लोगों में है, हमारी नई पीढ़ी में भी ये उत्साह जागे, कुछ धर्म के प्रति जागरूक हों। फिलहाल तो हमारी यही कोशिश रहेगी।
सर आप क्या कहेंगे?
श्रीमद् भागवत कथा का जो प्रचार प्रसार प्रसाद के रूप में हमारे पंडित आचार्य पंडित रजनीश शास्त्री जी कर रहे हैं कॉलोनी में, हमारी पूर्ण कॉलोनी में जो है इस समय बहुत ही उत्साह का माहौल है और आसपास के जितने भी मोहल्ले वाले वो हम सबसे पूछते हैं कि आपने पिछले साल क्यों नहीं कराया, तो उस उसी को बात को ध्यान में रखते हुए इस बार जो है ये आयोजन आचार्य जी के माध्यम से प्रसाद रूप जो है भंडार अपने उसमें वचनों से बांटेंगे, उसको सब ग्रहण करेंगे यहाँ आकर के। और उद्देश्य हमारा यही है कि जो हमारी नई पीढ़ी है, नई जनरेशन है, वो भी अपने अभिभावकों के साथ इस कथा में शामिल हों और उसका धर्म लाभ उठाएं।
धर्म लाभ उठाए। सर आप क्या कहेंगे?
बस ये आपने हमारे वक्ताओं ने बता ही दिया है पहले। सबसे बड़ी बात यह है कि आज की जो हमारी पीढ़ी है, हमारे जो माइथोलॉजिकल ज्ञान है, पौराणिक पात्रों के ज्ञान है, किसी को नहीं जानकारी। अभी मैं एक पढ़ रहा था, मोबाइल में आया था कि कंस उसका रावण का क्या लगता था, कोई कह रहा कजिन था, कोई कह रहा कुछ कह रहा है, मतलब किसी को ज्ञान ही नहीं है। तो इस बहाने यदि लोगों को ज्ञान मिल जाए तो बहुत अच्छा संवर जाएगा। इस दरमियान दो तीन इवेंट भी रखे हैं। अब हम सभी जनता से अपील करते हैं कि इस पर विशेष और ज़्यादा बढ़ चढ़ के भाग लें। कृष्ण जन्मोत्सव है और रुक्मणी विवाह है, विशेष इवेंट रखे गए हैं और दिल्ली से जो टीम आएगी वो बड़े मधुर कंठ से बड़े एक से एक सुंदर भजन गाते हैं, उनका लाभ उठाएं, यही जनता से अपील है हमारी।
बहुत बहुत शुक्रिया सर आप सभी लोगों का और शुभकामनाएं आप लोगों को। तो यहाँ पर उद्देश्य सेम है कि भाई जो हमारी युवा पीढ़ी है इसमें कोशिश है कि भाई बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले, क्योंकि आजकल जैसा सर ने कहा कि भाई मोबाइल का दौर है, मोबाइल के दौर में युवा पीढ़ी जो है समय वेस्ट कर रही है। अपनी माइथोलॉजी पर भी ध्यान दे और जो संस्कृति हमारी रही है उसको भी शायद देखने की ज़रूरत है। जितने लोग इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं प्लीज़ फॉलो कर लीजिए पेज को, शेयर कीजिए इस वीडियो को और यूट्यूब चैनल पर जितने लोग देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। कैमरे पर है हमारे साथी नमन, बने रहिए Newswala Network के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का।